असलाम अलेकुम फ्रेंड उमीर करते हूं आप सब खेलिया से होंगे इस वीडियो में आज जो इंटरमीडियर केर्टेगरी इवनिंग में जो टेस्ट हुआ है उसके एवरीडे साइंस के पार को सौल करके देखते हैं कुस्टर नमबर 76 है अमंग दो फालोइंग विच ग्रूप फोर्ड हेल्प आवर बॉड़ी ग्रो एंड रिपेर टिशूज एंड मसल्स तो फ्रोटीन जो है वो हमारे टिशूज बॉड़ी को ग्रो करने में हल्प करता है सी ऑप्शन यहां पे करेक्ट है कुस्टर नमबर 77 ह जो है वो फ्रोड़क्शन में हल्प करता है सो ऑप्शन डी करेक्ट है कुस्टर नमबर 78 है विच मिनरल इस एसेंशल फार बिल्डिंग बॉंस एंड टीथ मसल्स फंक्शनिंग एंड ग्लट लोटिंग सो जो बॉंस को स्ट्रॉंग करता है वो मिनरल है कैल्शियम ऑप्शन इस तो हम जो है उसमें जो है कैमिल अपना स्टोर करता है फुर्ड यानि के फैट्स को स्टोर करता है और फैट से वाटर बनाता है तो हम ऑप्शन डी करेक्ट है कुस्टर नमबर 80 है विच आफ दो फालिंग इस नॉर्स ऑफ कार्बन डियोक्शाइड इमीशन तो जिस से जो है कार्बन डियोक्शाइड रिलीफ नहीं होता सो वो है सॉलर पावर ऑप्शन डी यहां पे करेक्ट है कुस्टर नमबर 81 है दा प्रॉसिज ऑफ सेपरेटिंग अ सॉल्यूबर सॉलेड फ्रॉम इस नॉन एज वो प्रॉसिज जिसमें से सॉल्यूबर सॉलेड अलग किय जाएं सॉलिशन से तो से हम क्रिस्टिलाइजेशन बोलते हैं ऑप्शन बी जो है करेक्ट है कुस्टर नमबर 82 है विच आफ दा फॉलिंग कंपाउंड इन डा में रीजन फॉर ग्लॉबल वार्मिंग के लिए कौन सा कंपाउंड जो है रीजन है कार्बन डियोकसाइड सो बी यहां पर करेक्ट कुस्टर नमबर 83 है विच आफ दा फॉलिंग इस नाट असालेट सब्लाइन मटेरियल सो यहां पर ऑप्शन जो है डी ग्लुकोस करेक्ट है कुस्टर नमबर 84 दा इंस्टुमेंट यूस्टुमेंट यूस्टुमेंट तू मैयर टेंपरेचर इसका इ करेक्ट है कुस्टर नमबर 85 है विच काज़ दा इस्टार इन स्पेस्टु एब्जर्ब एंड इस्कैटर इस्टार लाइडर रिजल्टिंग इन डियर ब्राइटनेस वो इस सवाल में बताना है कि किसकी वज़ा से स्टार जो है अपनी ब्राइटनेस खतम करते जाते हैं सो अगर आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब